भारत की सीमा में म्यांमार की स्ट्राइक के खबरों में लगातार अपडेट आ रही है। इस मामले में अब कई तरह की जानकारी सामने आई है। इस सप्ताह के शुरुआत में म्यांमार सेना द्वारा भारतीय क्षेत्र पर बम गिराए जाने के दावों के बीच मिजोरम चम्फाई जिला प्रशासन ने चौदह जनवरी को पुष्टि की है कि बम के छर्रे भारत और मिजोरम को अलग करने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर गिरे और भारतीय वाहन को आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त कर दिया। हिंदुस्तान टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में कई अहम जानकारी साझा की है। मिजोरम म्यांमार के साथ पाँच सौ दस किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है। जेम्स लालरिंचना ने, जो चम्फाई जिले के उपायुक्त हैं, उन्होंने कहा है कि मामले की जांच शुरू की गई है। घटना की जांच से पता चला है कि म्यांमार के बम के छर्रे तियाऊ नदी पर गिरे थे, जो दोनों देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। हमने इस संबंध में राज्य के गृह विभाग को एक रिपोर्ट भेजी है। अधिकारियों के मुताबिक मिजोरम की सीमा से लगे म्यांमार के सैन्य जुंटा ने दस जनवरी को दोपहर साढ़े तीन बजे के आसपास चिन नेशनल फ्रंट के मुख्यालय कैंप विक्टोरिया पर सिलसिलेवार हवाई बम विस्फोट किए। अधिकारियों ने कहा कि हमला चम्फाई के साथ भारतीय सीमा के बहुत करीब था। जिला प्रशासन और असम राइफल ने पहले स्थानीय लोगों के किसी भी दावे का खंडन किया था, जिसमें दावा किया गया था कि एक बम भारत की तरफ गिराया गया था और यह भी खारिज किया गया था कि एक वाहन क्षतिग्रस्त हो गया। मिजोरम के एक प्रभावशाली युवा संगठन ने दावा किया है कि हवाई हमले से बम टियाऊ नदी पर गिरा और एक भारतीय वाहन को भी आंशिक रूप से उसने क्षतिग्रस्त कर दिया। Tiau river बेड भारत और म्यांमार के बीच की सीमा को चिन्हित करता है। जिला प्रशासन ने भी चौदह जनवरी को स्वीकार किया कि तियाऊ नदी से बालू निकालने वाला एक ट्रक छर्रों से आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त हो गया। हालांकि कोई दूसरा नुकसान नहीं हुआ है। प्रशासन की ओर से कहा गया है कि सीमा पर कड़ी नजर रख रहे हैं, लेकिन बमबारी के बाद भारतीय पक्ष में म्यांमार के नागरिकों की कोई नई आमद नहीं हुई है। मिजोरम वर्तमान में पड़ोसी देश के तीस हजार से अधिक शरणार्थियों की मेजबानी कर रहा है, जो बीते साल के सैन्य तख्ता पलट और उसके बाद विद्रोही समूहों और उनसे सहानुभूति रखने वालों के गांवों के खिलाफ कार्रवाई के बाद भारतीय क्षेत्र में भाग के चले आए थे। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.